तो चलिए बच्चों आज हम एक चेप्टर शुरू करने जाते हैं जिस चेप्टर का नाम है फाइबर टू फैप्रिक यह क्लास सेवन का एक टॉपिक है जिसमें हमने एनिमल फाइबर के बारे में पढ़ना है जैसे कि आपकी प्लांट फाइबर तो उसके बारे में पढ़के आए थे अब हम उसके एक एक इस्टेंशन पढ़ना जा रहे हैं जिसका नाम है अब आप अब आप अनिमल फाइबर के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं यह चैप्टर कुछ पार्ट्स में आपको मिलेगा प्लोक्स त्री टू-फॉर पार्ट्स में इसे पतम करेंगे ल है तो हम प्लांट सोर्स से उन्हें अविलेवल करवाते हैं यह एनिमल सोर्स से यह फिर हम उन्हें केमिकली और और येंटेड भी यूज करते हैं अगर हम आगे चलें इस चैप्टर में तो हम सबसे पहले यह पढ़ते हैं कि जैसे यह यहां देखिए जैसे कि आप सबको I think की स्क्रीन शेर हो रही है जैसे कि हम सबसे पहले बात करते हैं कि यह चैप्टर जो है इसमें हम देखिए कि सबसे जादा हम पढ़ने वाले हैं दो टॉपिस को हम पढ़ेंगे वूल का एक पूरा पार्ट है और दूसरा पार इसका सबसे पहले शुरुआत करते हैं पैटा बूल से ही इस सबसे पहले हम यह जानते हैं कि वूल इस ओपटेंड फरम दी फ्लीस ऑफ एर जो बूल है वह कहां से और यंटेटल होत आपंड बड़ा फ्लीस मतलब क्या होता है है फ्लीस होता है बेटा पैयर और उफ उफ शीप औ याक को हम इस कहते हैं अब क्या होता है ना कि वेक्चली में उनके हीर सोते है निमल्स के जिनसे से हमें वूल मिलती है और दूसरा है कि इसे की जैसे की दूसर टौपिक हम मालूम है हमारे है हमें एसमें सिल्क हमें खrick खटेंु होता हैै रही को कुण और सबसे पहले जो हमने पहरा जो है सबसे हैं में पहां से मिल दृए है what ऐट है शीप से गोड से याक और ऐसे कुछ और ऐनिमेल हमें प्रोवायर करवाते हैं अब आपको यह जानना बहु जरूरी है कि वूल जो होती है जो होती है इतनी गरम क्यों रहती है तो हम इसके बारे में जानते हैं कि जैसा कि आप सब को पता है कि अब देखें हमकी लाइकस कि हैरी स्किन ऑफ शीप है टू टाइपस ऑफ फाइबर जब शीप की जो स्किन है वह दो टाइप के फाइबर्स दें बिटा हमें भpetto के फाइबर्स किया उस दो टाइप के फाइबर्स है एक तो हन्डर्स स्किन के बहुत इंस तो जो जर्नली सॉफ्र ने चरू जो फाईन हेर होते है अब एक चीज Professora जानते हैं कि हम यह जानते हैं कि अलग-अलग breed of sheep होती है अलग-अलग kind of sheep अलग-अलग kind of goat होती है तो asper the breed उनकी जैसी breed होती है उस breed के साथ से उनके hair quality भी होती है अब एक selective process use करते हैं जो लोग sheep rare करते हैं या sheep पलते हैं for the purpose of wool वो क्या करते है selective breeding करते हैं अब आप पूछेंगे सर selective breeding क्या होती है selective breeding जो है ना बेटा वो यह है कि parents जो होते हैं उनको particularly choose किया जाता है उनकी qualities के साथ से और फिर उनसे एक offspring oriented या obtain किया जाता है एक offspring वो offspring जो होता है उसको हम अधा अपना goal या outcome यूज करते हैं कि वो उसकी पर्टिकुलर quality होती है इस प्रोसेस को ही हम selective breeding करते हैं अब इसे हम book की language हो पढ़ लेंगे थे इस process of selective breeding for obtaining special characters in their offspring such as soft under hair in sheep is termed as selective breeding कि जो पूरा process है जिसमें हम parents को select करते हैं उनकी special characters की वज़े से और वही characters हमें उनके office spring में मिलते हैं जैसे कि soft under hair in the sheep is termed as selective breeding जैसे कि sheep के अंदर तो soft under hair होता है वो एक selective breeding का ही process है अब हम इस chapter में थोड़ा सा बेटा आगे चलते हैं Animals that yield wound हम सबसे पहले जान लेते हैं कि hayır ऑल हम आलम हम उनकर है शीप की तो breed है यह में फ्लीस से गूल मिलती है और शीप हम मेंivos प्रोवाइड करते हिए लेकिन फूर शीप ही नहीं हैं जो के उनके बहूं में प्रोवाइड करते हैं अब लेकिन सबसे पहले breed of sheep's की बात कर लेते हैं क्योंकि जैसे हमने की selective breeding की बात करी है तो कुछ sheep's ऐसी भी हैं जो की एक particular region में पाई जाती हैं और उनकी quality of hair बहुत अच्छे होते हैं जैसे कि सबसे पहले हम बात करें wool in common in tibbat and laddak mohair is obtained from angora pools found in hilly region such as jammu and kashmir अब आप एक चीज़ देखिए वेटा ये क्या कहा रहा है कि जो wool है वो बहुत commonly found होती है तिबबत में और लग्दा की और एक breed है जिसको हम बोलते है mohair wool की एक kind है जो कि हमें अंगोरा goat से मिलती है और अंगोरा goats हमें conscious states में मिलती है किस goat से obtained होती है उस goat का नाम बताई है यह particularly आपसे यह पूछ सकता है कि अंगोरा goat कौन से part of our country में मिलती है ऐसे ही हम देखें कि अंडर फार आफ कश्मीरी goat is soft कि जो कश्मीरी goat होती है इनका अंडर कोट जो हता है बहुत soft होता है और यही use होता है पश्मीना शॉल्स के लिए पश्मीना शॉल्स I think लोगों ने सुना होगा especially girls ने इस चीज़ को अगर आप पश्मीना शॉल्स के बारे में नहीं जानते तो आप please अपने elderly female आपके घर में जोंगी उनसे एक बार बात कीज़ेगा वो आपको detail में इस चीज़ के उपर आपका जो कि South America में फॉर्म होती है यह आप फिगर्स में भी देख सकते हों फिगर्स में आपको शो करता हूं वैटा फिगर्स देखिए यह लामा कुछ इस तरीके से दिखती है यह अलपाका होती है यह कुछ इस तरीके से दिखती है आप देखते कितना थिक अरपोर मेरे पास फाइबर से वूल तक का जो जर्नी हमारी वो कैसे कवर करते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं सबसे पहले एक टॉपिक आता है हमारे पास वाह कि आपने जर्नल ही अगर आपको कभी और ने की ना कभी देखा हूगा कि जैसे स्टेट्स हैं जम्मू कशमीर में उत्राकट है आप नौट इस के साथ ट्रावल करें हैं उत्राइश प्रदेश चसिक के लिए हैं देखने को मिलते हैं, आपको shepherds मिलेंगे, उनके साथ बहुत सारी large amount of flock चल रहा हुदा है, sheeps का या goats का, तो generally वो क्या करते हैं, वो पालते हैं बेटा, breed करते हैं इनको, sheeps को, goats को, जो भी हमने animals examples में देखे, जो हमें wool प्रवाइड करते हैं, उनको वो रेयर करते हैं, उनको grazing के लिए लेकर जाते हैं, specially उनके लिए special diet दे जाती है, उस special diet जो होती है, आप देखें हैं, आपको कुछ बता रखें कि जैसे हमें वालूब है, कि जो sheeps और goats होती है, generally grass रिफर करती हैं खाना, लेकिन उन्हें pulses, corn, jowar, oil cakes, ऐसा material भी दिया जाता है बेटा खाने के लिए, जिसके अंदर minerals होते हैं, क्योंकि winter में उनके लिए बहुत help देता है, और indoor रखते हैं उन्हें, जब winter आ जाती हैं, तब उन्हें indoor रखते हैं, कि उनको coat खराब ना हो, क्योंकि hair coats खराब ना हो, इसलिए उन्हें winter में घर के अंदर रखते हैं, अब इसमें बेटा इतना ही था, अब हम इसमें थोड़ा सा एक process है हमारे पास, जो कि है, processing fiber into wool, ये पूरा आपका एक important topic है इसका, इसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, processing fiber into wool, सबसे पहला जो हमारे पास आता है, कि the fleece of sheep along with the thin layer of skin, removes from its body, this process is called sharing, जब हम fleece को remove कर देते हैं, जो कि sheep की skin पे होता है, इस process को हम sharing जनते हैं, sharing बोलते हैं, इसका आपका question भी बन सकता है, कि what is shared, अब इसके लिए हम दो तरीके सा use कर सकते हैं, भी हमारे पास कुछ options नहीं जाएक से कि, हम उनके hair shave कर सकते हैं, जैसे barbers shave करते हैं, hot weather, generally, गर्मियों में हम उनके hair shave करते हैं, या तो फिर हम electronically charged shavers का इस्तेमाल कर सकते हैं, अब अगर हम इसके आगे पढ़ते हैं, machines similar to those used by barbers, used to shave off their hairs, hairs are removed during the hot weather, अब जो barbers जिस तरीके से hair remove करते हैं, बैटा, उसी तरीके से या इनके भी hair remove किये जाते हैं, ठीक है, अब यह हम hot weather में करते हैं, ताकि सर्दियों में वो survive कर सकें, अगर अब हम जानते हैं, तो इसके आगे हम पढ़ते हैं बैटा, कि woolen fibers are then processed to obtain woolen yarn, उसके बाद हम उन्हें process एक होता है, उसके through लेके जाते हैं, उसके बाद हमें woolen yarn एक मिल जाता है, अब आगे चलते हैं, अब यहाँ पर आपको एक नीचे table दे रखी हैं, यह table अगर हम देखते हुए चलने हैं, तो इसमें हम पर चलता है, यह breeds दे रखी हैं आपको, यह quality of wool दे रखी है बेटा, और यह state कहा कहा पर मिलती है, बहुत important part है, यह आप फिलीस छोड़ के मत जाईएगा, MCQ या one mark oriented potions में आपको देखते हैं, यह जैसे कि लोही breed है, अच्छी quality की wool हमें देती है, राजस्तान पंजाब में मिलती है, रामपूर बुशहर, ब्राउन फिलीस होती है, उत्तर प्रदेश और हिमाचिल प्रदेश में मिलती है, नली, कार्पिट वूल देती है, मतलब फाइन क्वालिटी ऑफ बूल नहीं है, राजस्तान, हरियाणा, पंजाब, तीन जगे मिलती है, बगरवाल, फोर वूल न शॉल्स, जमू एन काशमीर, यह हमने पढ़ा था, प्रशमीन शॉल के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, मारवाडी, कोर्स वूल देती है, जो कि गुजरात में रहती है, पतन वाडी, और हॉजरी, के लिए इनके वूल यूज़ करी जाती है, जो कि यह भी ब्रीड हमें कहां मिलती है, के वज़े से उनके अंदर से ग्रीज, डर्ट और डस्ट निकल जाए, इसी प्रोसेस को स्कोरिंग कहते हैं, यह आजकल मशीनों से होती है, अब स्टेप थर्ड हम देखें कि स्कोरिंग के बाद हम क्या करते हैं, सौर्टिंग करते हैं, यह प्रोसेसिंग यूनिट में सेंट किया जाते हैं, जहां पर उनको सौट आउट किया जाता है उनकी क्वालिटी के बेसे, अच्छी क्वालिटी एक साथ और जो उतनी फाइना क्वालिटी नहीं है, उसको बेटा अलग कर देते हैं, अब उनके ऊपर से बेटा फैक्ट्री के अंदरी बर रिमूफ की जाते हैं, बर आप समझें, क्या होते हैं, बर आपने कभी बुल-उन क्लोस पे देखा होगा, जो हमारे खासकर पराने बुल-उन क्लोस होते हैं, उनके उपर एक आउटकमिंग सी आ जाती है बैटा पड़े किसी, wool enclosed की उसी को हम बर कहते हैं या आपने स्वेटर्स पर देखे होंगे उनको रिमूव करके उन्हें वापस स्कोर किया जाता है, साफ किया जाता है फिर उन्हें ट्राइप किया जाता है अब क्या होता है, जर्नली जो शीफ फाइबर होता है जो शीफ की wool होती है, जो हमें उससे hair की form मिलती है, जर्नली वाइट या ब्राउन limited colors में आती है, लेकिन अगर हम market में जाकी wool देखते हैं, तो wool हमें बहुत variety of colors में मिलती है अब ये कैसे होता है, अब हम क्या करते हैं हमने देखा कि उसके अगले process में जब हम sorting कर लेते हैं, उसके बाद burst remove कर देते हैं, दोबारा score कर लेते हैं हुने उसके बाद गुमारा process आता है, उन्हें dye का, तो हम क्या करते हैं, wool को तो अपने favorite color में या जो color हमें चाहिए है उसमें हम उसे dye कर लेए क्योंकि हम लेगा कि wool जर्णलिया हमें black brown और white color में लेए उसके बाद जो process हाता है बेटा step 6 उसमें हम क्या करते हैं the fiber are straightened, combed and rolled into yarn उसके बाद जो fibers होते हैं और हम straight कर लेते हैं, comb कर लेते हैं और यान की form में roll कर लेते हैं जो longer fibers होते हैं, वो sweaters के लिए use होते हैं जो छोटे fibers होते हैं, वो carpet और इन से चीजों में use किये जाते हैं यह हमारा एक process था जिसमें हमने देखा कि wool हमें किस तरीके से मिलती है अगर हम इसे picture पर, present पर देखे सबसे पहले हम sharing of wool करते हैं sharing of sheep, wool निकाल लेते हैं sheep से, hair से तो उसके हम scoring करते हैं, tank में साफ करते हैं, उसमें से grease, dirt और dust remove करते हैं तो उसके बाद उसे sorting करते हैं, machines जैसे हमने देखा कि scoring जो है, machines के through होने नहीं है तो उसके बाद उसे हम ज्यान की form में roll कर लेते हैं process देखें, sharing, scoring, sorting, clearing of wool, dying और फिर let last, पिटा हम क्या करते हैं, roll कर देते हैं समझ आया आपको, इतना करें देखें करें ले, आपको, दो उसके बाद चल्यान का है हम रज़ करते हैं कि जी जातने हैं